Hello friend, welcome to Harfanmaula Boy. दोस्तों, बिहार पुलिस मद्य निषेध Constable जिनका Exam 27 फरवरी को होने वाला है। अब बहुत ही कम दिन बचा हुआ है, लगभग पाँच से छः दिन और बचा हुआ है। तो I hope friend exam की तैयारी बहुत ही अच्छी चल रही होगी। बहुत से स्टूडेंट का ये Exam पहली बार होगा क्योंकि Vacancy लंबे समय के बाद आई है, इसीलिए कुछ स्टूडेंट के मन में घबराहट भी होगी कि कैसा paper होगा, कहीं Question सिलेबस से हटकर तो नहीं आएगा। और फिर आखिर में जो सभी स्टूडेंट के मन में बात आती है कि CUT-OFF कितनी जाएगी, तो बात करेंगे आज के वीडियो में इसी टॉपिक पर। वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि आने वाले सभी अपडेटेड वीडियो का नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले आपको। तो आइए समझते हैं CUT-OFF की बातें। देखिए, यूट्यूब पर पचासों चैनल है और सैकड़ों वीडियो अपलोड है CUT-OFF से रिलेटेड, और जाहिर सी बात है कि आप लोग भी कम से कम दो से दस वीडियो, दो से दस वीडियो CUT-OFF का ज़रूर देख चुके होंगे। कहीं कहीं पर आपको सुनकर लगा होगा यार इतना ज़्यादा CUT-OFF जाएगा, एक साल पढ़ने का टाइम भी मिल जाए तो मैं इतना Question नहीं बना पाऊँगा। और कहीं से सुनकर ऐसा लगा होगा बस इतना कम CUT-OFF जाएगा, यार ये कैसे हो सकता है, लाखों की संख्या में फॉर्म डाला गया है और इतना कम CUT-OFF जाएगा। देखिए, यही मेन रीज़न है परीक्षा के अंतिम समय में पढ़ाई से ध्यान का भटकना और पढ़ाई से हटकर तरह तरह की बातें दिमाग में आने का, और अंतिम में परीक्षा हॉल में जाकर जानने वाला पाँच से दस Question, मिनिमम पाँच से दस Question गलती करके आते हैं। और जब Result दो से तीन नंबर से, लगभग दो से तीन या पॉइंट जीरो तीन एक दूसरे नंबर से नहीं होता है तो आप सबसे पहले आयोग को दोष देते हैं और फिर यूट्यूब पर कमेंट करते हैं आप इतना बोले थे, मेरा इतना आ रहा था फिर भी नहीं हुआ। तो दोस्तों, मैं बस इतना कहना चाहता हूं कि CUT-OFF अगर Exam से पहले, Result से पहले कोई बता रहा है तो वह एक अंदाजे से बताता है, जबकि बिहार पुलिस का CUT-OFF आयोग भी नहीं बताता है, यहाँ तक कि Result के बाद भी नहीं बताता है। हाँ, कुछ कुछ बातें हैं जो कि सभी को पता भी होता है, जैसे कि ये Vacancy तीन सौ पैंसठ पदों के लिए निकली है। अब इसका पीईटी परीक्षा के लिए आयोग Result देगी सीट का पाँच गुना, तो टोटल हो जाएगा अठारह सौ पच्चीस, तीन सौ पैंसठ गुना पाँच हो जाएगा अठारह सौ पच्चीस। अब देखिए, फॉर्म अप्लाई किया गया है लगभग दो लाख अठहत्तर हज़ार, इतना फॉर्म डाला गया है। अब इसमें अगर मान लिया जाए ढाई लाख स्टूडेंट का एडमिट कार्ड जारी होगा, क्योंकि कुछ स्टूडेंट फॉर्म फिल करने में गलती कर देते हैं तो उनका लगभग अट्ठाईस हज़ार हटा दीजिए।
दो लाख अठहत्तर हज़ार में अट्ठाईस हज़ार हटा दीजिए तो ढाई लाख का एडमिट कार्ड जारी होगा। अब देख लेते हैं पीईटी परीक्षा के लिए सफल होने वाले स्टूडेंट में कंपटीशन कितना है। तो भाग दीजिए ढाई लाख स्टूडेंट जिनका एडमिट कार्ड इतना का जारी होगा और Result आएगा पाँच गुना यानी कि बटा अठारह सौ पच्चीस। अठारह सौ पच्चीस स्टूडेंट का फिजिकल के लिए Result आएगा तो कितने स्टूडेंट में कंपटीशन है, लगभग हो जाएगा एक सौ छत्तीस पॉइंट नौ छः। इतना स्टूडेंट में कंपटीशन है पीईटी परीक्षा पास करने के लिए। अब ये तो हो गया फिजिकल के लिए इतना स्टूडेंट पर कंपटीशन है। अब देख लीजिए लास्ट में मेरिट तक कितना कंपटीशन है। तो आप भाग दीजिए टोटल ढाई लाख स्टूडेंट जितना का एडमिट कार्ड जारी होगा में अब भाग दे दीजिए तीन सौ पैंसठ स्टूडेंट, चूँकि सीट इतने पदों के लिए निकला हुआ है तो तीन सौ पैंसठ से भाग देने पर हो जाएगा छः सौ चौरासी पॉइंट नौ तीन, लगभग छः सौ चौरासी रखिए, छः सौ चौरासी यानी कि ढाई लाख स्टूडेंट में मात्र तीन सौ पैंसठ लोग होंगे जो अंतिम वर्दी तक पहुंचेंगे। लेकिन इन तीन सौ पैंसठ में से प्रत्येक को छः सौ चौरासी लोगों से फाइट करना पड़ेगा, जो जाहिर सी बात है कि कंपटीशन बहुत ही ज़्यादा है और मेहनत भी बहुत ही ज़्यादा करनी पड़ेगी। तो आप लोग CUT-OFF की चिंता छोड़कर पढ़ाई पर ध्यान दीजिए और हमेशा मोटिवेट रहें। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में इसी तरह के Update को लेकर, तब तक के लिए जय हिंद।